Hello guys, welcome back to TechWorks X. एक नई वीडियो में आपका स्वागत है. तो इस वीडियो में आपको एक ऐसी Android आप्लिकेशन दिखाऊंगा, जो अगर आप उसे बनाते हो, तो आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा. तो basically ये एक college app है, और साथ में एक admin app, पैनल वी है, इस app का. तो एक दो तरह, दो apps हैं, separately, लेकिन separately use होंगी. तो इस वीडियो में मैं आपको उसका demo बताऊँगा, देन वीडियो के last में बताऊँगा कि उस application को आप कैसे create कर सकते हो. साथ मैं ऐसी कुछ जानकारी दूँगा, जो आपके लिए बहुत ही useful होगी, अगर आप एक Android developer बनना चाहते हो, तो सबसे पहले उस app का demo देख लेते हैं, कि वो app दिखता कैसा है, और क्या functionality उस app की, तो उसके लिए मैं आपना phone open करना होगा, तो मैंने अपना phone open कर लिया, यहाँ पे, आप देख सकते हो, तो then सबसे पहले, मैं इस application को open करता हूँ, यह application play store पे भी available है, GP आदमपूर के नाम से, एक college का नाम है, GP आदमपूर, तो मैं इसे open करता हूँ, तो जैसी app open हुआ, सबसे पहले आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक image slider है, जिसमें college की images है, कुछ, अगर आप अपना college का application बनाओगे, तो आप अपने college की images add कर सकते हो, then description दे सकते हो, सबसे नीचे एक bottom navigation बार है, साथ में navigation drawer भी है, इस application के अंदर, then contact detail है application की, और यहाँ पे एक location है, इस college की, तो जैसी आप click कर होगे, तो maps पे location open हो जाएगी, तो मैं back आजाता हूँ, तो जब यह home है, हमारा bottom navigation बार का, then यहाँ पे click करता हूँ, तो यह news feed है, news feed मतलब, इसका एक admin panel भी है, तो मैं बताऊँगा की, वहाँ से कैसे आप news को add कर सकते हो, कैसे notice को add कर सकते हो, with images, तो जैसे आप image पे click करते हो, तो देखो आप image open, बड़ी view जाती है, और आप image को share भी कर सकते हो, यहाँ से zoom भी कर सकते हो, तो काफी features हैं, इस app के अंदर, then मैं भी आपको बताऊँगा की, कैसे यह सारी details update होती है, then यहाँ पे faculty है, यहाँ पे उस college की जितनी faculties है, तो इस सब dynamic faculties है, तो आप कितनी faculties add कर सकते हो, किसी कभी data update कर सकते हो, यह सारा firebase पे store है, then यहाँ पे आ जाते है gallery के अंदर, gallery के अंदर यहाँ पे recycler view है, और उसके अंदर gallery create है, अगर events होते है college में, तो वो उसकी images आप डाल सकते हो, independence day की आप देख सकते हो, तो अपने college की साब से, आप इस application को create कर सकते हो, और अपने college की images डाल सकते हो, then last में इस college का about है, कि college क्या है, क्या कर सकता है, जैसे same home था, वैसे ही है, बस यहाँ पे में slider नहीं है, then navigation drawer open करता हूँ, तो यहाँ पे e-books है, जो भी आप upload करना चाहो, अपने admin को write देखे, तो upload कर सकते हो, और इस तरह यहाँ पे आप PDF को चाहो, तो यहाँ से भी open कर सकते हो, चाहो तो अगर आप download भी कर सकते हो, तो मैंने जैसे कोई PDF open करी तो यहाँ देख सकते हो, यह PDF open हो चुकी है, तो काफी amazing app है यह, now video lecture पे click कर रहें तो YouTube open हो जाएगा, तो आप कोई साभी link दे सकते हो, साथ में यहाँ पे themes का भी option है, अगर आप कोई भी themes select करते हो, तो theme सारी change हो जाती है इस app की, और यह काफी अच्छे features हैं, इस app को अगर आप बनाओगे तो बहुत सारी चीज़े सीखोगे, तो वीडियो के last में बताऊँगा कि इस app को आप कैसे बना सकते हो, आप इस app का admin panel देखते हैं, कि इस सारी चीज़े update कैसे हो सकती है, तो सबसे पहले यह देख सकते हो, यह आप admin app है, तो मैं इसे open कर लेता हूँ, तो सबसे पहले यहाँ पे एक by default email, id and password आपको enter करना होगा, जो आप app create करते समय एंटर बनाया होगा, तो मैं email enter करता हूँ, और then password है इसका 12345, then login पे क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकता हो, login हो गया, तो यहाँ पे upload notice पे क्लिक करोगा, तो यहाँ पे जो मैंने आपको दिखाया था, college app के अंदर notice था, तो यहाँ से आप simply कोई भी email सेलेक्ट कर सकते हो, then कोई book upload करनी है, तो यहाँ से book upload कर सकते हो, PDF सेलेक्ट करके, then इसके बाद कोई faculty, अगर आपने new faculty add करनी है, तो यहाँ से कर सकते हो, अगर आपको किसी faculty, previous faculty का data update करना है, तो यहाँ से कर सकते हो, और साथ में कोई notice delete करना है तो यहां से कर सकते हैं सारे notice की list आ रही है यहां पे तो आप कोई सभी delete कर सकते हो then simply आप log out बे क्लिक करोगे तो log out हो जाओगे तो यह basically two apps है तो इस तरह का app बनाने के लिए कम से कम आपको 32-35 वीडियोस देखनी होगी कम से कम तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इस application को आप बनाओगे कैसे तो सबसे पहले link description में भी है और आपको simply अपना YouTube open कर लेना है आपको search करना है channel papaya coders यही मेरी एक friend है as a android developer अगर आपको सारी चीज़े बनानी है बहुत सब सारी चीज़े सीखनी है मैं खोशिस करता हूँ कि अच्छे से अच्छा content प्रवाइड करूँ यह मेरी एक friend है इनका भी channel है YouTube पे android के projects डालते हैं यह भी तो इनके channel पे काफी अच्छे projects है तो आप देख सकते हैं इनकी playlist college app है इसी यही college app है college 2.0 और college app इनके channel पे साथ में wallpaper app भी है और then valentine app भी है तो बहुत सारे apps है तो आपको simply इनके channel पे जाना है और इस वाली series को देखना है इस वाली series को देखोगा तो आप यह app easily create कर सकते हो और इनका way of explanation इतना अच्छा है कि आपको बिल्कुल पसंद आ रहेगा एक ही problem थी कि इस सारी videos इसमें हिंदी में है तो जिसको हिंदी आती है वही देख सकता है otherwise अगर आप same code type करोगे अगर आपको हिंदी नहीं आती है तो भी आप इस चैनल पे जाके आप देख सकते हो easily यह काफी अच्छे से explain करते हैं one by one single line तो मैं recommend करूँँगा कि as a developer पर आपको support करना चाहिए अगर आपको इस channel के बारे में नहीं पता है यह काफी अच्छा content provide कर रहे हैं एक साल से महत कर रहे हैं यह भी हमेरे साथ कहीं है तो आपको इस channel पर जरूर जाना चाहिए इस channel पर काफी कुछ है programming tips है college app है then admin app भी है साथ में wallpaper app है learning app है और endo studio के बारे में काफी details है endo tutorials है beginners के लिए थोड़े web development की courses है तो आपको मैंने demo दिखा दिया इस app का by the way आप इस channel पर जाओगे तो और आपको आपको easily demo मिल जाएंगी जैसे valentine day open करूँआ तो आप देख सकते हो यहाँ पर valentine day के demo आ जाता है तो सबसे वहले ads चल भी है तो ad skip कर देख सकते हो यह valentine app का demo है तो आप कुछ भी इन्होंने काफी अच्छी चीज़े explain करी है तो इस channel पर मैं recommend करूँग आप जरूर जाओ और आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा अभी काफी कुछ projects upload नहीं कर रहा है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि upload करता जाओं continuously बट अगर आपको बहुत सारे projects बनाने है तो आप इस channel पर जा सकते हो और इस channel का link description में भी और आप simply papaya coder search करोगे तो आपको इस channel का description मिल जाएगा YouTube पर easily so इस video में बस इतना ही अगर आपको एप बनाना है तो आप जल्दी से इस channel पर जाओ subscribe कर लेना इस channel को और साथ में इनकी सारी videos देखना है काफी अच्छी videos हैं और मेरे को comment section बताना कि आपको ये video कैसी लगी और अगर आपको अच्छा लगेगा तो मैं और channels ये ऐसे ढूंड के लाओंगा तो इस video में बस इतना ही है thank you for this video अगर आपको कोई भी कोरी आपनी जाए comment section बूस सकते हो thank you see you soon in next amazing video